Hlo dosto, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों हमारे चैनल में उत्तराखंड की निःशुल्क सीरीज चल रही है जिसमें कि आपको कंप्लीट कोर्स कराया जा रहा है। दोस्तों हमारा उत्तराखंड का कोर्स तो चल ही रहा है और उसी के साथ में हम लोग हिंदी भी पढ़ रहे हैं और आज से हम लोग कंप्यूटर भी शुरू करने जा रहे हैं। कंप्यूटर में हम लोग शुरुआत कर रहे हैं कंप्यूटर संबंधी शब्दावली की। देखिए यहाँ से हर एग्जाम में एक या दो प्रश्न बनते हैं, तो बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी हमारी ये कंप्यूटर संबंधी जो शब्दावली रहेगी, बहुत ही महत्वपूर्ण हमारी ये सीरीज रहने वाली है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो हम लोग इसमें क्या अध्ययन करेंगे, देखिए इसमें हम लोग अध्ययन करेंगे कंप्यूटर से संबंधित शब्दावली, यानी कि कंप्यूटर में कुछ शब्द होते हैं जिनको आपको एग्जाम में उनके अर्थ बताने पड़ते हैं। तो ऐसे ही कुछ शब्दों को हम लोग पढ़ेंगे, इसके दो तीन पार्ट आपके आएंगे और बहुत सारे जो कंप्यूटर की शब्दावलियाँ हैं उनको हम लोग कवर करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला है एब्सोल्यूट वैल्यू। एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होता है, देखिए इसमें हिंदी में भी लिखा हुआ है, अंग्रेजी में भी आपको लिखा हुआ मिलेगा, ताकि अगर आपको हिंदी में समझ में नहीं आता है तो आप लोग अंग्रेजी में भी इसको पढ़ सकते हैं। तो देखिए एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होता है, यह बिना चिन्ह वाली, यह बिना चिन्ह की एक संख्या होती है। मतलब कंप्यूटर में एक बिना चिन्ह की संख्या होती है जिसको कहते हैं एब्सोल्यूट वैल्यू। ऐसे ही एग्जाम में दोस्तों प्रश्न बनते हैं कि एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होता है, तो आपके सामने चार ऑप्शन रहेंगे, आपका उत्तर क्या हो जाएगा, एक बिना चिन्ह वाली संख्या जिसको कि एब्सोल्यूट वैल्यू कहा जाता है। उसके बाद देखिए एड्रेस क्या होता है। देखिए एड्रेस अनेक प्रकार के होते हैं। एड्रेस घर का एड्रेस होता है, एड्रेस ऑफिस का एड्रेस होता है। वैसे ही कंप्यूटर में भी एक एड्रेस होता है। वो कैसे, देखिए कंप्यूटर की मेमोरी में जहां पर डाटा को संग्रहित किया जाता है उस स्थान के पते को एड्रेस कहते हैं। इसके इस, इसको चरों के माध्यम से प्रदर्शित करते हैं। देखिए कितना महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। यहाँ पर से आपको समझना क्या है कि कंप्यूटर की मेमोरी में जहाँ पर डाटा को संग्रहित किया जा रहा है, यानी कि जो मेमोरी होती है कंप्यूटर की, उसमें जहाँ पर डाटा को संग्रहित किया जा रहा है उस स्थान के पते को एड्रेस कहा जाता है। चलिए ठीक, फिर देखिए अगला आता है एल्गोल। एल्गोल क्या है, यह एक उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा है। कई बार दोस्तों एग्जाम में आ भी चुका है कि एल्गोल क्या है, यह एक उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा है। उसके बाद देखिए एल्गोरिदम। एल्गोरिदम क्या होता है, किसी समस्या के चरणबद्ध हल को कहते हैं एल्गोरिदम। मतलब कि चरणबद्ध तरीके से अगर किसी समस्या का हल हो रहा है तो उसको हम क्या कहते हैं, एल्गोरिथम। चलिए ठीक, फिर देखिए अल्फा न्यूमेरिक। इसमें देखिए न्यूमेरिक आ गया है तो आप लोग इसको वैसे समझ जाना है, अगर न्यूमेरिक आ रहा है तो अंकों के बारे में तो बात की जाएगी उसमें, तो यह अंकों, अक्षरों तथा विशेष चिन्ह को मिलाकर बनते हैं अल्फा न्यूमेरिक। चलिए ठीक, फिर देखिए अगला क्या है, एनालॉग कंप्यूटर। एनालॉग कंप्यूटर क्या होता है, वह भौतिक वह कंप्यूटर जो भौतिक मानों जैसे दूरी, वोल्टेज आदि की एक दूसरे से लगातार तुलना करता है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, एनालॉग कंप्यूटर। चलिए ठीक, फिर देखिए अगला आता है Arithmetic and logic unit. देखिए बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार दोस्तों एग्जाम में आ चुका है। अधिकांश जो इसमें पूछा जाता है इसकी फुल फॉर्म पूछी जाती है, A L U. A L U की फुल फॉर्म बहुत बार दोस्तों एग्जाम में पूछ ली गई है, तो इसलिए आपको याद रखना है अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट इसकी फुल फॉर्म होती है। आप देखिए इसका कार्य क्या है, यह सी पी यू का एक भाग है। पहली बात तो आपको याद रखना है जो ए एल यू रहेगा वह एक सी पी यू का भाग रहेगा। सी पी यू यानी कि सेंट्रल प्रोसेस यूनिट इसकी फुल फॉर्म होती है, तो ये भी आपको याद रखनी है। देखिए यह सी पी यू का एक भाग है जहां पर गणितीय एवं तार्किक क्रियाएं होती हैं। देखिए ये भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बन चुका है कि गणितीय एवं तार्किक क्रियाएं कंप्यूटर में कहां पर होती हैं, तो ये कहां पर होती हैं, ए एल यू में होती हैं। बहुत महत्वपूर्ण है आने वाले एग्जाम्स के लिए। उसके बाद देखिए अगला आता है एरे। एरे क्या होता है? निश्चित प्रारूप में एक समूह का प्रबंधन, जिसे कि एरे कहते हैं। देखिए ऐसे प्रश्न बहुत बनते हैं दोस्तों, उल्टे सीधे शब्द होते हैं ना जिनका अर्थ कभी आपने पढ़ा भी ना होता है, तो ऐसे प्रश्न बहुत बनते हैं, तो आपको याद रखना है एरे क्या होता है, निश्चित प्रारूप का एक प्रबंधन। उसके बाद देखिए आस्की, ये भी कई बार एग्जाम में आ चुका है, बैंकिंग के एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन आ चुका है। देखिए इसकी फुल फॉर्म याद कर लीजिए क्या है, American standard code for information entry interchange, तो यह है इसकी एक फुल फॉर्म। तो आस्की है क्या? यह एक कोडिंग योजना है, बस आपको इतना याद रखना, यह एक कोडिंग योजना है या कोडिंग हम बोल सकते हैं इसको, कोडिंग से संबंधित आपको याद रखना है, आस्की रहेगा। चलिए ठीक, अगला आता है असेंबलर। असेंबलर भी कई बार एग्जाम में आ चुका है। यह क्या है? यह एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जो असेंबली भाषा में लिखे प्रोग्राम को मशीनी भाषा में अनुवाद करता है। देखिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, अगर देखिए एग्जाम में प्रश्न बनता है असेंबलर, देखिए यहाँ पर से आपको ऐसे पकड़ना है, असेंबलर अगर आ रहा है तो असेंबल भाषा में लिखे प्रोग्राम को यह मशीनी भाषा में अनुवाद करेगा। तो देखिए असेंबलर है ना, मतलब कि शुरू में असेंबल आएगा, तो ऐसे करके इसको आपको याद रखना है। उसके बाद देखिए अगला आता है बेसिक। बेसिक क्या है, कई बार एग्जाम में आ चुका है। यह एक उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा है। इसका विकास प्रोफेसर केमी व प्रोफेसर कुटर्ज ने किया था। ये कई बार दोस्तों ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं, जो बेसिक भाषा है उसका विकास किसने किया था, तो इसका विकास किया था प्रोफेसर केमी व प्रोफेसर कुटज ने, तो ये भी आपको याद रखना है। इसकी फुल फॉर्म है, ये फुल फॉर्म है beginners all purpose symbol interaction code, जो इसकी फुल फॉर्म है। कई बार एग्जाम में ऐसे पूछ लिया जाता है, तो आपको फुल फॉर्म भी याद रखनी है। चलिए ठीक, फिर देखिए अगला आता है बैच प्रोसेसिंग। बैच प्रोसेसिंग क्या है? इस विधि में कई प्रोग्राम को एकत्र करके एक साथ प्रोसेस कराया जाता है। मतलब कि बहुत सारे प्रोग्राम होते हैं, उन सारे प्रोग्राम को क्या किया जाता है, एक साथ, उन सारे प्रोग्राम को एकत्र करके एक साथ प्रोसेस करवाया जाता है। उसके बाद देखिए अगला आता है बिट। कई बार ये भी एग्जाम में आ चुका है। तो कुछ प्रश्न ऐसे हैं ना तो बार बार रिपीट होते रहते हैं, तो जो रिपीट होते रहते हैं तो वो तो आपको बता ही दे रहा हूँ, मैं बार बार बता रहा हूँ कि ये एग्जाम में आ चुका है, आता रहता है। तो जो एग्जाम में रिपीट होता रहता है उसके आने की संभावना कंप्यूटर वाले सेक्शन में काफ़ी ज़्यादा रहती है।
तो देखिए बिट क्या होता है? बिट एक बाइनरी या जीरो या एक जिसको संख्या कहते हैं, यह एक सूचना की सबसे छोटी इकाई है, यह एक सूचना की एक छोटी इकाई है। तो बिट एक बाइनरी संख्या को कहते हैं। देखिए बाइनरी संख्या क्या होती है? जीरो या एक को, जीरो या एक को ही बाइनरी संख्या कहते हैं। तो बिट एक बाइनरी संख्या को कहते हैं और यह सूचना की सबसे छोटी इकाई है। फिर देखिए अगला आता है ब्रांचिंग। ब्रांचिंग क्या होता है? यह है कंप्यूटर, वैसे तो देखिए हिंदी में ब्रांचिंग लिखा हुआ है लेकिन अंग्रेजी में ब्रांचिंग लिखा हुआ है, तो ब्रांचिंग ही हम इसको पढ़ते हैं। तो देखिए ब्रांचिंग क्या होता है? कंप्यूटर के कंट्रोल का प्रोग्राम में एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरण, मतलब कंप्यूटर के कंट्रोल का जो कंप्यूटर का कंट्रोल का जो प्रोग्राम होगा, जो कंप्यूटर के कंट्रोल का जो प्रोग्राम होगा उसका एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरण क्या होगा? ब्रांचिंग कहलाएगा। देखिए कुछ कुछ शब्द ऐसे होते हैं ना, आप इनको शब्दों से ही आंसर को हिट कर सकते हैं। ब्रांचिंग देखिए ऐसे आप लोग समझ सकते हैं, ब्रांच एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच में जा रहा है, तो ऐसे भी आप इसको हिट कर सकते हैं। चलिए ठीक, फिर देखिए अगला आता है बबल सॉर्ट। बबल सॉर्ट क्या होता है? इस विधि से लगातार युग्मों के मानों को मानों का आपस में बदलाव किया जाता है। जो युग्म होते हैं कंप्यूटर के, जो युग्म के मान होते हैं उनका आपस में बदलाव किस विधि से किया जाएगा? तो बबल सॉर्ट, या हम लोग कह सकते हैं जो बबल सॉर्ट है वो एक विधि है किस प्रकार की युग्मों के मानों का आपस में बदलाव करने के लिए। चलिए ठीक, फिर देखते हैं बफर। बफर क्या है? यह मेमोरी का वह भाग जहां पर स्थायी अस्थायी रूप से, देखिए अस्थायी और स्थायी में बहुत बच्चे कंफ्यूज आते हैं। अस्थायी मतलब कि जो अस्थायी स्थिर नहीं है, स्थायी यानी कि जो स्थिर है। तो यह मेमोरी का वह भाग जहां पर अस्थायी रूप से डाटा का संग्रह किया जाता है। देखिए दो प्रकार से डाटा संग्रह होता है, एक तो स्थायी, एक होता है स्थायी रूप से और एक होता है अस्थायी रूप से। तो जहां पर अस्थायी रूप से कंप्यूटर का जो डाटा संग्रह किया जाएगा उसे हम लोग क्या कहते हैं? बफर। हालांकि जब हम लोग मेमोरी वाला चैप्टर पढ़ेंगे, बहुत अच्छे से आपको मैं मेमोरी वाला चैप्टर पढ़ाऊंगा, तो वहां पर हम लोग मेमोरी के बारे में पढ़ेंगे, प्राथमिक मेमोरी, द्वितीयक मेमोरी होती है, रैम, रोम, ये सब क्या होते हैं, बहुत ही अच्छे से आपको एग्जाम्पल ऐसे समझाऊंगा ताकि आप उस चीज़ को कभी नहीं भूल पाएंगे। देखिए उसके बाद आता है बग। बग कई बार दोस्तों एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो जो जो मैं कह रहा हूँ ना कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसको आपको खास कर याद रखना है। बग क्या है? प्रोग्राम में उत्पन्न त्रुटि को कहते हैं बग। प्रोग्राम क्या होता है? कंप्यूटर में अनेक प्रकार के प्रोग्राम होते हैं, तो उनमें अगर कोई त्रुटि उत्पन्न होती है तो उसी त्रुटि को हम लोग क्या कहते हैं? बग। चलिए ठीक है, कभी कभी कहते हैं ना बगिंग चल रहा है, तो बग चल रहा है, इस चीज़ में बग चल रहा है, उस चीज़ में बग चल रहा है। कभी अगर आप लोग नेटवर्क इंटरनेट तो यूज करते ही हैं तो आपने ये शब्द सुना ही होगा। अगला आता है बाइट। सामान्यतः आठ बिट के समूह को बाइट कहते हैं। अभी हमने बिट पढ़ा था ना, बिट क्या होता है? जीरो या एक ऐसे करके हमने कुछ पढ़ा था। तो वैसे तो बाइनरी संख्या, तो सामान्यतः आठ बिट के समूह को बाइट कहते हैं। इसको एक इकाई मानते हैं और यह एक चिन्ह को प्रदर्शित करता है। ये दोस्तों कई बार एग्जाम में आ चुका है कि कितने बिट में एक बाइट होती है, तो आठ बिट के समूह को बाइट कहते हैं। ये आपको याद रखना है, कई बार एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आ चुका है।
चलिए ठीक, उसके बाद देखिए अगला आता है काई। इसकी फुल फॉर्म कई बार एग्जाम में पूछी जा चुकी है। तो जितने भी यहाँ प्रश्न रहेंगे उनमें से नब्बे प्रतिशत ऐसे प्रश्न हैं जो कि एग्जाम में आ चुके हैं। चलिए ठीक, काई क्या होती है, इसकी पहली बात तो आपको फुल फॉर्म याद रखनी है, कंप्यूटर एडेड इंस्ट्रक्शन। देखिए कंप्यूटर एडेड इंस्ट्रक्शन, देखिए यहाँ पर इंस्ट्रक्शन शब्द आपको देखने को मिलता है तो आप साफ साफ बिल्कुल समझ सकते हैं कि निर्देश दिया जा रहा है। तो कंप्यूटर की सहायता से निर्देश प्राप्त करना या निर्देश दिया जा रहा है, मतलब कंप्यूटर की सहायता से निर्देश को प्राप्त किया जा रहा है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कंप्यूटर एडेड इंस्ट्रक्शन, जिसको कि शॉर्ट में बोला जाता है सी ए आई। तो ऐसे करके आपको याद रखना है। उसके बाद देखिए आता है कैल, सी ए एल। अब देखिए यहाँ पर क्या है, कंप्यूटर एडेड लर्निंग। यहाँ पर देखिए सेम है, यहाँ तक तो सेम है, तो यहाँ पर देखिए इंस्ट्रक्शन हो गया और यहाँ पर लर्निंग हो गया। तो देखिए सी ए एल यानी कि कंप्यूटर एडेड लर्निंग क्या होता है, कंप्यूटर की सहायता से सीखना। देखिए ये आप अगर आप इसकी फुल फॉर्म याद कर लेते हैं तो आपको इसकी परिभाषा याद करने की जरूरत पड़ेगी नहीं। यहाँ पर लर्निंग आ रहा है यानी कि सीखना, यहाँ पर देखिए इंस्ट्रक्शन आ रहा है यानी कि निर्देश प्राप्त करना। तो ये चीज़ें आपको पकड़नी पड़ेंगी, क्योंकि इतने सारी चीज़ें याद करने के लिए आपको रटना ही नहीं है, चीज़ों को समझ के भी चलना है। चलिए ठीक, उसके बाद देखिए अगला आता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अगर मैं कहूँ कंप्यूटर, अगर कहीं किसी एग्जाम में कंप्यूटर पूछा जा रहा है तो सौ में से अस्सी प्रतिशत ये क्वेश्चन हमेशा देखने को मिलता है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कई बार एग्जाम में आ चुका है। इसकी फुल फॉर्म होती है से, से, वैसे इसको एग्जाम में ऐसे पूछा जाएगा सी पी यू की फुल फॉर्म बताइए, तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट इसकी फुल फॉर्म होती है। अब देखिए इसका कार्य क्या रहता है, यह कंप्यूटर सिस्टम का मुख्य भाग है और यह A L U control unit तथा मेमोरी यूनिट से मिलकर बना होता है। किस किस से मिलकर बन रहा है, A L U control unit तथा मेमोरी यूनिट से मिलकर बन रहा है। तो देखिए यहाँ पर से कितने क्वेश्चन बन गए हैं। सी पी यू की फुल फॉर्म आपसे पूछ लेगा। और देखिए कंप्यूटर सिस्टम का मुख्य भाग क्या है, क्या है, सी पी यू है। सी पी यू किससे मिलकर बन रहा है, A L U control unit तथा मेमोरी यूनिट से मिलकर बन रहा है। चलिए ठीक, हालांकि ये सब कुछ मैं आपको डिटेल से पढ़ाऊंगा जब हम लोग कोई चैप्टर उठाएंगे, जैसे कि सॉफ्टवेयर का चैप्टर है या फिर भाषा वाला चैप्टर है, मेमोरी वाला चैप्टर है, कंप्यूटर का जो बेसिक है, कंप्यूटर की जो भाषाएं हैं, वो हम लोग बहुत अच्छे से हम लोग इनको समझेंगे। हालांकि एग्जाम में प्रश्न ऐसे ही बनते हैं, ये जो आपकी कंप्यूटर से संबंधित जो शब्दावलियाँ होती हैं एग्जाम में काफ़ी पूछी जाती हैं। तो पहले हम लोग इनको कवर करते हैं, फिर आगे हम लोग पढ़ते रहेंगे। उसके बाद देखिए अगला आता है करेक्टर। करेक्टर क्या होता है, सूचनाओं के इनपुट आउटपुट के लिए प्रयोग होने वाला सबसे छोटा तत्व जो अंक, अक्षर या विशेष चिन्ह हो सकता है, उसे क्या कहते हैं, करेक्टर। देखिए इनपुट और आउटपुट, इनपुट आउटपुट भी बहुत सारी चीज़ें होती है। इनपुट इनपुट क्या होता है, जब हम कंप्यूटर में किसी चीज़ को किसी चीज़ का प्रवेश करते हैं उसे कहते हैं इनपुट। आउटपुट जब हम कंप्यूटर से कोई चीज़ प्राप्त करते हैं, इनपुट में जैसे कि माउस हम लोग बोल सकते हैं, आउटपुट में जैसे कि हम लोग मॉनिटर हम लोग बोल सकते हैं। हालांकि सब कुछ मैं आपको ये भी पढ़ाऊंगा, टेंशन मत लीजिए।
चलिए ठीक, अगला क्या है, अगला है देखिए करेक्टर क्या है, ये भी आपको आपको क्या क्या इसमें ध्यान रखना है। सूचनाओं के इनपुट आउटपुट के लिए प्रयोग होने वाला सबसे छोटा ही तत्व है, सबसे छोटा तत्व है क्या, करेक्टर। चलिए ठीक है, फिर देखिए करेक्टर सेट क्या होता है। कंप्यूटर में उपलब्ध अंकों व विशेष चिन्हों के समूह को कहते हैं करेक्टर सेट। कंप्यूटर में उपलब्ध अंकों और विशेष चिन्हों का जो एक समूह रहेगा उसको क्या कहेंगे, करेक्टर सेट। चलिए ठीक है, फिर देखिए अगला आता है चिप। चिप तो जैसे कि हर किसी को पता होता है चिप क्या होती है, लेकिन यहाँ से प्रश्न क्या बनता है, प्रश्न हमेशा ये बनता है जो चिप होती है वो किसकी बनी होती है, तो सिलिकॉन की बनी होती है। ये प्रश्न काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो देखिए सिलिकॉन का यह एक छोटा सा टुकड़ा जिस पर एकीकृत परिपथ बने होते हैं वही होते चिप। चिप क्या होती है, जिसमें कि जो आपका डाटा है वो संग्रहित जो होता है वो चिप में ही संग्रहित होता है। जो रैम होती है उसको वैसे कि चिप अलग अलग भाषाओं में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो चिप आपको याद रखना है, जो इसमें डाटा इसमें संग्रहित किया जाता है। और ये सिलिकॉन, यहाँ से सबसे ज़्यादा एग्जाम में जो प्रश्न बनता है वो ये बनता है जो चिप होती है वो किसकी बनी होती है, तो सिलिकॉन की बनी होती है। अगला देखिए क्या है, अगला है कोबोल। बहुत बार दोस्तों एग्जाम में आ चुका है ये वाला प्रश्न भी। कोबोल क्या है, यह एक उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा है, इसका उपयोग वाणिज्यिक कार्यों के लिए होता है। देखिए क्वेश्चन तीन तरह से पूछा जाता है, वो तीन तरीके कौन कौन से हैं, तीन तरीके। पहला प्रश्न ये कोबोल क्या है, पहला प्रश्न मैंने कोबोल क्या है, तो कोबोल एक उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा है। दूसरा प्रश्न क्या बनता है, इसका उपयोग जो कोबोल है इस कोबोल भाषा का प्रयोग किस कंप्यूटर में किन कार्यों के लिए किया जाता है, तो अनेक प्रकार के कार्य किए जाते हैं कंप्यूटर में, तो उन्हीं कार्यों में से एक वाणिज्यिक कार्यों के लिए किया जाता है। कहीं कहीं व्यापार भी लिखा रहता है, तो ये तीसरा प्रकार हो गया, कहीं कहीं व्यापार भी लिखा रहता है। तो इन तीनों चीज़ों के लिए कोबोल का प्रयोग किया जाएगा, तो ये कोबोल आपको याद रखना बहुत महत्वपूर्ण है। उसके बाद देखिए अगला आता है कमांड। कमांड क्या है, यह कंप्यूटर को प्रेषित निर्देश का एक भाग है, यह कंप्यूटर से कार्य को क्रियान्वित करता है। कमांड क्या होती है, कमांड देना मतलब किसी कार्य को कंप्यूटर से कार्य को क्रियान्वित करना ही कमांड कहलाता है। चलिए ठीक, अगला आता है कंपाइलर। कंपाइलर भी दोस्तों कई बार आ चुका है। यह एक प्रोग्राम है जो उच्च स्तरीय भाषा में लिखित प्रोग्राम को मशीनी भाषा में अनुवाद करता है। देखिए ये क्या एक प्रोग्राम है। ऐसे ही दोस्तों कभी कभी एग्जाम में प्रश्न बन जाता है कंपाइलर क्या है, तो आपको याद रखना है कंपाइलर क्या है, यह एक प्रोग्राम है। कभी कभी क्या होता है कंपाइलर क्या है, आपके सामने ऑप्शन रहेंगे, ये एक भौतिक वस्तु है, यह एक सॉफ्टवेयर है, यह एक प्रोग्राम है, या यह एक कोई कंप्यूटर की त्रुटि है, ऐसे करके ऑप्शन में एग्जाम आपसे पूछ लिया जाता है। तो आपको याद होना चाहिए जो कंपाइलर है वो क्या है, ये एक प्रोग्राम है जो उच्च स्तरीय भाषा में लिखित प्रोग्राम का मशीनी भाषा में अनुवाद करता है। चलिए ठीक, अगला आता है कंप्यूटर। कंप्यूटर तो देखिए हर किसी को पता है कंप्यूटर क्या है, लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन कैसे बनता है, एग्जाम में जैसे क्वेश्चन क्या बने, कंप्यूटर क्या है, भौतिक मशीन, इलेक्ट्रॉनिक मशीन, या फिर कोई रोबोट है, या फिर कोई स्वचालित मशीन है, ऐसे करके ऑप्शन बनते हैं। तो आपको याद रखना है कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। कई बार दोस्तों एग्जाम में प्रश्न बन चुका है कंप्यूटर क्या है, आपको याद रखना है यह एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है।
जिसमें डाटा का इनपुट, संग्रहण एवं ग्रहण कार्य होता है तथा परिणाम के आउटपुट को इच्छित रूप से प्राप्त किया जाता है। तो देखिए इनपुट जो कंप्यूटर जिसमें डाटा का इनपुट, संग्रहण, गणन कार्य होता है, और ये कंप्यूटर क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, तो आपको याद रखना है। चलिए ठीक है। फिर देखिए अगला आता है कंडीशनल ब्रांच। कंडीशनल ब्रांच क्या है? कंप्यूटर के कंट्रोल का प्रोग्राम के एक भाग से दूसरे भाग में किसी निश्चित निश्चित दिशा में स्थानांतरण। कंप्यूटर के कंट्रोल का प्रोग्राम के एक भाग से दूसरे भाग में एक निश्चित दिशा में स्थानांतरण ही क्या कहलाता है, कंडीशनल ब्रांच। देखिए जहां पर ब्रांच शब्द का भी हमने एक ब्रांचिंग पढ़ा था, अब यहाँ पर ब्रांच आ गया। तो देखिए स्थानांतरण जहां पर हो रहा है, अभी तक आपने नोट किया होगा, तो वहां पर ब्रांच जैसे शब्दों का प्रयोग किया जा रहा है। तो ऐसे करके आपको इनको पकड़ना है। फिर देखिए अगला आता है काउंटर। काउंटर क्या है? एक चरण की किसी प्रक्रिया को बार बार दोहराए जाने की गिनती करता है। जो एक चरण की किसी प्रक्रिया को, मान लिया कि कंप्यूटर में कोई एक चरण का कार्य किया जा रहा है और एक चरण की प्रक्रिया को बार बार दोहराया जा रहा है, तो उसकी जो गिनती की जा रही है उसी गिनती को हम लोग क्या कहते हैं, काउंटर। अब देखिए इसको याद कैसे करें, काउंट। देखिए इतने आसान है, इसको भी याद करना। काउंट मतलब कि गिनती की जा रही है, कोई चरण चल रहा है, कितनी बार उस चरण की प्रक्रिया की गई है, उसी को दोहराया गया है, तो उसी को काउंट किया जा रहा है, जिसको काउंटर कहते हैं। तो ऐसे ही आपको इन शब्दों से ही आपको उत्तर ढूंढना पड़ेगा। अगला आता है कंट्रोल यूनिट। कंट्रोल यूनिट इसकी फुल फॉर्म, जिसकी शॉर्ट फॉर्म होती है सी यू, ये भी कई बार एग्जाम में आ चुका है। सी यू की फुल फॉर्म बताइए, कंट्रोल यूनिट। बहुत महत्वपूर्ण है कंट्रोल यूनिट किसी भी कंप्यूटर में। यह सी पी यू का एक भाग है जो निर्देशों के निर्देशों के निर्धारण, अनुवाद तथा एग्जीक्यूशन को नियंत्रित करता है। देखिए सी पी यू का एक भाग है। ऐसे भी एग्जाम में कई बार क्वेश्चन बन जाता है कि कंट्रोल यूनिट किसका भाग है, तो आपको पता होना चाहिए कंट्रोल यूनिट एक सी पी यू का भाग है। चलिए ठीक है। फिर देखिए अगला आता है कर्सर। कर्सर किसी किसी को तो पता ही नहीं होता है कि देखिए जब ऐसे करके लिखा हुआ आता है ना एग्जाम में कर्सर क्या होता है, तो वहाँ पर आप भी सोचने को मजबूर आते हैं लिखा क्या है। लेकिन कर्सर क्या होता है, कंप्यूटर आप लोग चलाते देखते होंगे ऐसे करके उस तीर का चिन्ह बना आता है, उसी को क्या बोलते हैं, कर्सर बोलते हैं। देखिए एक छोटी आकृति का चमकीला वर्ग है जो स्क्रीन पर किसी चिन्ह की स्थिति को स्पष्ट करता है। हर आप जब भी कोई कंप्यूटर चलाते हैं, तीर ऐसे जैसे जैसे आप लोग माउस घुमाते हैं तो एक तीर ऐसे चलता जाता है, तो उसी को क्या बोलते हैं, कर्सर। चलिए ठीक है। फिर देखिए अगला आता है डाटा। डाटा तो हर कोई जानता है डाटा क्या होता है। वह यह वह इनपुट है जो कंप्यूटर में गणना व प्रोसेसिंग के लिए प्रयुक्त होते हैं, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, डाटा। जो कंप्यूटर में अगर डाटा ही नहीं रहेगा तो कंप्यूटर कार्य क्या करेगा, तो कंप्यूटर में कार्य करने के लिए डाटा का होना बहुत ही आवश्यक है। फिर देखिए डाटाबेस। डाटाबेस क्या होता है?
डाटा फाइल के संगठित समूह को कहते हैं जिसमें निश्चित विषय से संबंधित सूचनाएं होती हैं। देखिए डाटाबेस, डाटा फाइल के संगठित समूह को यहाँ पर हम लोग देख रहे थे डाटा क्या था, यह कंप्यूटर में गणना व प्रोसेसिंग के लिए उपयुक्त और मतलब प्रयुक्त किया जा रहा था। लेकिन डाटाबेस में क्या है, डाटा फाइल के संगठित समूह को, जो डाटा एक डाटा की जो फाइल होगी उस फाइल का एक संगठित समूह होगा जिसको हम लोग क्या कहते हैं, डाटाबेस, जिसमें निश्चित विषय से संबंधित सूचनाएं होती हैं। देखिए इसको जब हम लोग पढ़ेंगे ना चैप्टर वाइज इन चैप्टर को जब हम लोग पढ़ेंगे, डाटा वाला चैप्टर पढ़ेंगे, मेमोरी वाला पढ़ेंगे, अभी आपने इन सब चीज़ों को याद किया हुआ है। अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, अच्छे से पढ़ रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं, अगर आपने इन चीज़ों को याद किया हुआ है तो आपको तब बाद में दिक्कत नहीं आएगी। इसलिए मैं आपको ये सब चीज़ें पहले पढ़ा रहा हूँ ताकि आपको कुछ आइडिया मिल जाए, कुछ चीज़ें याद हो जाएँ। चलिए ठीक, फिर देखिए अगला आता है डाटा प्रोसेसिंग। सूचनाओं को इनपुट करना, सॉर्टिंग करना तथा गणना कार्य का डाटा प्रोसेसिंग, गणना कार्य को डाटा प्रोसेसिंग कहते हैं। देखिए आप कंप्यूटर में कोई कार्य करते हैं, जैसे कि कंप्यूटर में आपने कार्य किया, उसमें कुछ इनपुट किया, इनपुट यानी कि कुछ कंप्यूटर के अंदर डाटा को डाला। जैसे कि डाटा क्या हो सकता है, आप लोग जैसे कंप्यूटर में, मैं चलिए आपके सामने बहुत ही ईजी एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे कि आप लोगों ने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस खोला और आपने कोई एप्लीकेशन तैयार करी, कुछ भी आपने उसमें लिखा, तो आपने कंप्यूटर के अंदर कुछ इनपुट किया यानी कि कुछ डाटा डाल दिया है, तो वही तो डाटा है। कंप्यूटर के अंदर कोई लेख है, कोई पिक्चर है, कोई वीडियो है, वही डाटा होती है। तो देखिए सूचनाओं को इनपुट करना, सॉर्टिंग करना, गणना कार्य करना, जो भी आप लोग कार्य कर रहे हैं उसको प्रोसेसिंग बोलते हैं। तो इसी प्रकार से डाटा प्रोसेसिंग हो जाएगा। चलिए ठीक, चलिए ठीक है, आगे और है, देख लेते हैं आगे। डिगिबिंग डिबगिंग, डिबगिंग क्या होता है, कई बार दोस्तों एग्जाम में आ चुका है ये भी। देखिए किसी प्रोग्राम या कंप्यूटर में त्रुटियों को ज्ञात करना तथा उनका निवारण डिबगिंग कहलाता है। देखिए एक शब्द आया था बग, बग क्या आता है, कंप्यूटर में जब कोई त्रुटि आती है उसको बग कहते हैं। लेकिन डिबगिंग जो रहेगी उसमें क्या रहेगा, किसी प्रोग्राम या कंप्यूटर में त्रुटि को ज्ञात करना तथा उनका निवारण, उनका निवारण भी देखिए यहाँ पर किया जा रहा है। बग में निवारण नहीं किया जा रहा था, जो कंप्यूटर की जो, जो त्रुटियाँ थी उनको बग कहा जा रहा था। लेकिन जो डिबगिंग है इसमें क्या हो रहा है, किसी प्रोग्राम या कंप्यूटर में त्रुटियों को ज्ञात किया जा रहा है, उनका निवारण भी किया जा रहा है और उसी को क्या कहा जा रहा है, डिबगिंग। चलिए ठीक है, कई बार ये आ चुका है तो आपको याद रखना है। अगला आता है डिजिटल कंप्यूटर। डिजिटल कंप्यूटर क्या है, वह कंप्यूटर जो अंकीय गणनाओं को कर सके, वह कंप्यूटर जो अंकीय गणनाओं को कर सके उसी को हम लोग क्या कहते हैं, डिजिटल कंप्यूटर। देखिए शब्द आपको कितना आसान लग रहा है डिजिटल कंप्यूटर, लेकिन जब आपको आपसे इसके बारे में पूछा जाएगा ना तो आप बिना पढ़े कुछ नहीं बता पाएंगे। एग्जाम में ऑप्शन आएंगे कि यह कंप्यूटर की कुछ कंप्यूटर में शब्दों का खेल है, या फिर ये कंप्यूटर में कोई भाषा है, या फिर ये कंप्यूटर में कोई लैंग्वेज है, या फिर वह कंप्यूटर की कोई अंक अंकी गणनाओं को जो करता है तो यह वो है। तो ऐसे करके ऑप्शन बनते हैं जहां आप पूरी तरह से कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आपको पता होना चाहिए डिजिटल कंप्यूटर क्या है, वह कंप्यूटर जो अंकीय गणनाओं को कर सके। चलिए ठीक, अगला आता है डायरेक्ट एक्सेस। डायरेक्ट एक्सेस क्या है, किसी भी फाइल में उपस्थित विशेष रिकॉर्ड को सीधे पढ़ने की प्रक्रिया। किसी फाइल में उपस्थित विशेष रिकॉर्ड को सीधे पढ़ने की प्रक्रिया। देखिए डायरेक्ट यहाँ पर लिखा आ गया है तो आपको बिल्कुल आपका जो है ऑप्शन है उसको हिट करना है। डायरेक्ट लिखा हुआ रहा मतलब सीधे पढ़ना है किसी चीज़ को। पढ़ेंगे किस चीज़ को, जो फाइल में कोई चीज़ होगी उसे तो पढ़ेंगे ना हम। तो किसी भी फाइल में जो उपस्थित विशेष रिकॉर्ड को सीधे पढ़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, डायरेक्ट एक्सेस। चलिए ठीक, अगला आता है डिस्क। डिस्क क्या है? एक समतल वृत्तीय मैग्नेटिक डिवाइस जिस पर सूचनाओं को लिखा हुआ संग्रहित किया जा सकता है। डिस्क कंप्यूटर के अंदर ही होता है। तो देखिए एक समतल वृत्तीय मैग्नेटिक डिवाइस होती है जिस पर सूचनाओं को लिखा हुआ संग्रहित किया जाता है। मतलब कि जो हमारा डाटा होता है उसको हम लोग सेव करते हैं या रख सकते हैं, वो एक डिस्क में हम लोग रख सकते हैं। वैसे डिस्क का आकार वैसे गोल होता है। चलिए इसको भी हम लोग समझेंगे जब हम लोग मेमोरी के बारे में पढ़ेंगे तो वहाँ इसको हम लोग अच्छे से डिस्कस करेंगे। अगला आता है एडिटर। एडिटर क्या होता है? एक प्रोग्राम जो उपयोगकर्ता के प्रोग्राम को संपादित करने में सहायता देता है। देखिए कोई प्रोग्राम है जो कार्य कर रहा है और प्रोग्राम को संपादित कर रहा है, उस प्रोग्राम को संपादित करने में सहायता दे रहा है, वो कौन है? एडिटर। फिर देखिए अगला आता है एनिक। कई बार दोस्तों एग्जाम में आ भी चुका है। एनिक का पहली बात तो आपको पूरा नाम याद रखना है। यह क्या है? Electronic numerical integrator and calculator. यह पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है। जब हम लोग कंप्यूटर का बेसिक वाला हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे तब हम लोग पढ़ेंगे एनिक के बारे में भी। एनिक का विकास किसने किया था, एनिक क्या था, इसके बारे में हम लोग अच्छे से डिस्कस करेंगे। चलिए ठीक, तो एनिक की फुल फॉर्म दोस्तों कई बार एग्जाम में पूछ ली गई है, तो आपको याद रखनी है एनिक की फुल फॉर्म। और एनिक क्या है? पहला पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है। पहला, देखिए पहला पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है। ऐसे एग्जाम में प्रश्न बनेगा कि पहला पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कौन सा था, आपका उत्तर क्या हो जाएगा? एनिक। चलिए ठीक, अगला है एरर मैसेज। एरर मैसेज क्या होता है? कंप्यूटर द्वारा प्रोग्राम एग्जीक्यूशन के दौरान प्राप्त त्रुटियों को दर्शाना। देखिए त्रुटियों का कई बार देखिए तीसरी बार यहाँ पर प्रयोग हो रहा है। यहाँ पर देखिए एरर शब्द का प्रयोग किया जा रहा है। कभी कभी क्या होता है, आप लोग कंप्यूटर का यूज करते हैं, जब कोई साइट क्या होती है ज़्यादा ही बिजी चल रही होती है या उस साइट में बहुत सारे लोग कार्य कर रहे होते हैं। कभी कभी आप लोग फॉर्म भरते हैं तो आप लोग देखते होंगे बहुत सारे लोग जब एक साथ फॉर्म भरते हैं तो साइट पर लोड ज़्यादा पड़ जाता है, तो आपको एरर ऐसे करके वहाँ पर कुछ लिखा हुआ आ जाता है आपकी स्क्रीन पर। तो वो क्या है? कंप्यूटर द्वारा प्रोग्राम एग्जीक्यूशन के दौरान प्राप्त त्रुटियों को दर्शाना। मतलब जो कंप्यूटर के द्वारा प्रोग्राम एग्जीक्यूशन के दौरान जो त्रुटियां दर्शाई जाएंगी उसी को हम लोग क्या कहते हैं? Error message. मतलब कि एक मैसेज आपको वहां पर दिया जाता है, जो भी जिस भी कारण से वो साइट ब्लॉक चल रही है तो वो एरर के माध्यम से आपको वो मैसेज दिया जाएगा।
फिर देखिए अगला आता है एग्जीक्यूशन। एग्जीक्यूशन क्या है? प्रोग्राम में दिए गए निर्देशों का कंप्यूटर द्वारा अनुपालन। तो देखिए प्रोग्राम में दिए गए निर्देशों का कंप्यूटर द्वारा जहां पर अनुपालन किया जा रहा है उसी को क्या बोलते हैं? एग्जीक्यूशन। चलिए ठीक है। फिर देखिए फिर क्या है? एक्सपोनेंशिएशन। एक्सपोनेंशिएशन क्या है? मान को घातों द्वारा व्यक्त करना। अब देखिए कंप्यूटर में गणितीय क्रियाएं भी की जाती हैं, तो जो मान होंगे उनको घातों द्वारा जो व्यक्त किया जाएगा उसे हम लोग क्या कहते हैं? एक्सपोनेंशिएशन। चलिए ठीक है, एक्सपोनेंशिएशन। अगला देखते हैं क्या है? फाइल। फाइल क्या है? फाइल तो वैसे बहुत इजी शब्द हो गया, किसी रिकॉर्ड या प्रोग्राम का संगठित समूह, लेकिन ये कठिन हो गया अगर आपको पता नहीं है, ऐसी भाषा आपको याद करनी पड़ेगी। किसी रिकॉर्ड या प्रोग्राम का संगठित समूह। आप लोग कंप्यूटर जब चलाते हैं, बहुत सारी आप उसमें फाइल्स बनाते हैं, तो उन्हीं फाइल्स को हम लोग अगर वैसे हम लोग इसकी थोड़ी व्याख्या करें तो किस तरीके से करेंगे? किसी रिकॉर्ड या प्रोग्राम का संगठित समूह क्या कहलाता है? फाइल कहलाता है। कभी कभी ऐसे भी एग्जाम प्रश्न बन जाता है, किसी रिकॉर्ड या प्रोग्राम का संगठित समूह क्या कहलाता है? फाइल कहलाता है, सॉफ्टवेयर कहलाता है, या सी पी यू कहलाता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। ऐसे करके एग्जाम प्रश्न बन जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए फाइल। चलिए ठीक, अगला आता है फर्मवेयर। फर्मवेयर क्या है? रोम में संग्रहित सॉफ्टवेयर। देखिए कंप्यूटर में क्या होता है, रोम, एक रोम होता है, एक होता है रैम होता है। तो देखिए जो रैम होता है वो वोलेटाइल होता है और जो रोम होता है वो नॉन वोलेटाइल होता है। हालांकि सब कुछ आपको पढ़ाऊंगा। तो देखिए जो रोम होता है उसमें जो संग्रहित सॉफ्टवेयर होते हैं उसी को क्या कहते हैं? फर्मवेयर। रोम क्या होता है, जहाँ पर रोम और रैम क्या होता है, ये मेमोरी है कंप्यूटर की। इनको भी हम लोग डिस्कस करेंगे आगे। आज हम लोग सिर्फ शब्दावलियाँ पढ़ रहे हैं तो हम लोग ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। फिर देखिए अगला आता है फ्लिप फ्लॉप। फ्लिप फ्लॉप क्या होता है? द्विस्थितिक परिपथ जो दो संभव स्थितियों में एक को ग्रहण करता है। देखिए ये प्रश्न दोस्तों भी कई बार आ चुका है, फ्लिप फ्लॉप से संबंधित नहीं, ये जीरो या एक, ये जीरो या एक का क्या खेल है। कंप्यूटर में जो भी गणनाएं होती हैं, जो जैसे कंप्यूटर में जो भी कार्य होते हैं ना, जीरो या एक के रूप में होते हैं। जो डाटा आपका रहता है कंप्यूटर में जीरो या एक के रूप में संग्रहित रहता है। कैसे रहता है इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे विस्तार से जब हम लोग पढ़ेंगे मेमोरी वाला चैप्टर। तो आपको यहाँ पर से ये याद रखना है फ्लिप फ्लॉप क्या होता है, द्विस्थितिक परिपथ जो संभव स्थितियों में एक को ग्रहण करता है। जैसे कि जीरो और एक, जैसे कि एक बार थोड़ा सा समझते हैं, जीरो और एक दो संभव स्थितियां होती हैं। जीरो को वैसे ऑफ कहा जाता है, ऑफ और ऑन से सम, इनको संबोधित किया जाता है, ऑफ या ऑन से। ऐसे भी कभी कभी एग्जाम में प्रश्न बन चुका है कि जीरो जो कंप्यूटर में जीरो है उसके लिए हम लोग क्या कह सकते हैं, इसको ऑफ शब्द से भी इसको संबोधित किया जाता है। तो जीरो के लिए ऑफ और एक के लिए ऑन का प्रयोग किया जाता है। तो द्विस्थितिक परिपथ जो संभव जो दो संभव स्थितियों में एक को ग्रहण करेगा उसी को क्या कहते हैं, फ्लिप फ्लॉप। चलिए ठीक है।
फिर देखिए अगला आता है फ्लॉपी डिस्क। फ्लॉपी डिस्क क्या है? यह एक लचीली प्लास्टिक से निर्मित वृत्तीय मैग्नेटिक डिस्क जिसके ऊपर मैग्नेटिक पदार्थ का लेप होता है। ये भी देखिए जो कंप्यूटर का जो डाटा मेमोरी से संबंधित हमारी फ्लॉपी डिस्क हो जाएगी, जो कुछ भी डाटा, वैसे फ्लॉपी डिस्क का प्रयोग तो वर्तमान में बहुत कम है, फ्लॉपी डिस्क का प्रयोग बहुत कम किया जा रहा है, लेकिन फ्लॉपी डिस्क क्या है, यह भी एक प्रकार की मेमोरी है कंप्यूटर की। तो देखिए एक, लेकिन आपसे ये पूछा जाएगा फ्लॉपी डिस्क होती क्या है? यह लचीली प्लास्टिक से निर्मित एक वृत्तीय यानी कि गोल मैग्नेटिक डिस्क जिसके ऊपर मैग्नेटिक पदार्थ का लेप होता है और ये एक मेमोरी का कार्य करता है। अगला आता है फ्लो चार्ट। फ्लो चार्ट क्या है? किसी समस्या के समाधान का क्रमबद्ध रेखांकन करना क्या कहलाता है? Flow chart. देखिए चार्ट शब्द का यहाँ पर प्रयोग किया जा रहा है, मतलब कोई चार्ट बनाया जाएगा, एकदम फ्लो मतलब सीधे एक चार्ट बनाया जा रहा है और किसी समस्या के समाधान का क्रमबद्ध रेखांकन उसमें किया जाएगा। चलिए ठीक, उसके बाद देखिए अगला आता है प्रोटॉन। हजारों बार क्वेश्चन एग्जाम में बन चुका है। प्रोटॉन हो गया, पास्कल हो गया, और अभी मैंने आपको एक भाषा और एल्गोल हो गया, बहुत सारी कंप्यूटर की भाषाएं होती हैं, वहाँ से एग्जाम में प्रश्न बनते रहते हैं। तो प्रोटॉन भी बहुत महत्वपूर्ण आने वाले एग्जाम के लिए। यह आई बी एम के द्वारा विकसित एक उच्च स्तरीय भाषा है। कभी कभी पूछ लिया जाता है जो प्रोटॉन भाषा है किसके द्वारा विकसित की गई है, तो आई बी एम, आपने नाम सुना ही होगा आई बी एम। कंप्यूटर अगर आप लोग लेते हैं, बहुत सारे कंप्यूटर में आई बी एम लिखा भी रहता है। तो देखिए यह आई बी एम के द्वारा विकसित एक उच्च स्तरीय भाषा है। कभी कभी ऐसे पूछ लेता है कि देखिए जो प्रोटॉन है वो उच्च स्तरीय भाषा है या निम्न स्तरीय भाषा है, तो आपको पता होना चाहिए जो प्रोटॉन रहेगी वो उच्च स्तरीय भाषा रहेगी जिसका वैज्ञानिक क्षेत्र में प्रयोग होता है। देखिए एक हमने भाषा पढ़ी थी जिसका वाणिज्यिक कार्यों के लिए प्रयोग किया जा रहा था, लेकिन देखिए जो प्रोटॉन रहेगी उसका प्रयोग क्या में होगा, वैज्ञानिक क्षेत्रों में। ऐसे ही प्रश्न बनेगा कि जो प्रोटॉन भाषा है उसका प्रयोग किस क्षेत्र में किया जाएगा, तो वैज्ञानिक क्षेत्र में। चलिए ठीक, फिर देखिए एक आता है गेट। गेट क्या है? यह ऐसा इलेक्ट्रॉनिक स्विच जिसमें एक या एक से अधिक इनपुट होते हैं परंतु आउटपुट केवल एक ही होता है। मतलब बहुत सारे इनपुट होंगे। इनपुट क्या है, जैसे कि आपका कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, बहुत सारे इनपुट होते हैं। और लेकिन देखिए गेट में क्या होगा, यह एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक स्विच जिसमें एक या एक से अधिक इनपुट होते हैं परंतु आउटपुट केवल एक ही होता है, उसे क्या कहते हैं, गेट कहते हैं। अगला आता है ग्राफिक्स। ग्राफिक्स क्या होते हैं? सूचनाओं का चित्रात्मक प्रदर्शन। आप लोग कंप्यूटर में बहुत सारे चित्र देखते हैं तो वो क्या होते हैं, वो सब ग्राफिक्स तो हैं। कंप्यूटर में आपको बहुत सारे पिक्सल दिखाई देते हैं जो आपको दिखते नहीं है, लेकिन देखिए कंप्यूटर में जो भी आकृति बनती है ना, इसको भी नोट कर लेंगे। कंप्यूटर में बहुत सारी आकृतियां बनती हैं। देखिए जितने आपके कंप्यूटर में डॉटेड होते हैं, जितने अधिकांश डॉटेड होते हैं आपका पिक्सल उतना ही अच्छा रहता है। तो ये आपको बिंदु आपका जो याद रखना है, जैसे कि कभी-कभी क्या होता है ग्राफिक्स से किन से मिलकर बनता है, छोटे-छोटे बिंदुओं से मिलकर ही ग्राफिक्स बनता है। पहले तो बहुत इसका यूज होता था, वर्तमान में भी हो रहा है, लेकिन वर्तमान में टेक्नोलॉजी काफ़ी विकसित हो गई है, लेकिन प्रश्न तो बनते रहते हैं ना। तो बहुत सारे बिंदुओं का जो समूह रहेगा, आपकी जो कंप्यूटर की स्क्रीन बनती है वो कैसे बनती है, छोटे छोटे बिंदुओं से बनती है। तो ऐसे प्रश्न कभी कभी बन जाते हैं।
तो ग्राफिक्स क्या रहेगा? सूचनाओं का चित्रात्मक प्रदर्शन। हार्ड कॉपी, हार्ड कॉपी सूचनाओं का स्थायी संकलन सामान्यतः कागज पर। हार्ड कॉपी जैसे कि आप लोग कोई फोटो स्टेट करवाते हैं, कोई कंप्यूटर से कोई भी आप लोग प्रिंटर के द्वारा कोई कॉपी प्राप्त करते हैं, तो वो क्या हो जाएगी? कंप्यूटर की हार्ड कॉपी हो जाती है, स्थायी संकलन उसका आपको प्राप्त हो जाता है। चलिए ठीक, फिर देखिए ये तो था हार्ड कॉपी, ये थे हार्डवेयर। हार्डवेयर कई बार दोस्तों एग्जाम में आ चुका है। कंप्यूटर के भौतिक भाग, कंप्यूटर के भौतिक भाग जैसे कि जिनमें सी पी यू, इनपुट, output या दूसरी इकाई। देखिए दो आते हैं, एक तो आता है हार्डवेयर, दूसरा आता है सॉफ्टवेयर। देखिए इनको आप लोग एक बार समझ लीजिए। सॉफ्टवेयर, देखिए सॉफ्टवेयर क्या होता है जिसको हम लोग छू नहीं सकते हैं, लेकिन हार्डवेयर कंप्यूटर के वो भाग होते हैं जिनको हम लोग छू सकते हैं। कई बार दोस्तों एग्जाम में प्रश्न बन चुका है, कैसे बनता है कि कंप्यूटर के वे भाग जिन जिन्हें हम छू नहीं सकते हैं वो क्या कहलाते हैं? सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। कैसे? देखिए फेसबुक क्या है, एक सॉफ्टवेयर है, एक एप्लीकेशन है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है या फिर पावर पॉइंट है, बहुत सारे सॉफ्टवेयर कंप्यूटर के अंदर होते हैं, तो उनको हम लोग छू नहीं सकते हैं, सिर्फ हम लोग उनमें कार्य कर सकते हैं, तो उनको क्या बोलते हैं? सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर जैसे कि सी पी यू है, कम आपका मॉनिटर है, आपका मोबाइल है, स्क्रीन है, उसको आप लोग छू सकते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं? हार्डवेयर। हार्डवेयर देखिए इसको आपको अगर कंफ्यूज होता है सॉफ्टवेयर हार्डवेयर में, तो हार्ड चीज़ जो रहेगी, हार्ड चीज़ रहेगी कंप्यूटर के अंदर, हार्ड चीज़ क्या रहेगी? जो प्लास्टिक की बनी हो, लोहे की बनी हो, जिसको हम लोग छू सकते हैं, वो क्या रहेगा? हार्डवेयर। चलिए ठीक, अगला क्या है? अगला है high level language. High level language उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा जिसे मानव आसानी से समझ सकता है और उसका उपयोग कर सकता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? High level language. Language के बारे में हम लोग पढ़ेंगे डिटेल से। चलिए ठीक, अगला आता है हाइब्रिड कंप्यूटर। हाइब्रिड कंप्यूटर क्या होता है? वह कंप्यूटर जिसमें डिजिटल व एनालॉग दोनों कंप्यूटर की विशेषताएं सम्मिलित हो। देखिए यहाँ पर से बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में आ भी चुका है, जिसमें डिजिटल व एनालॉग दोनों कंप्यूटर की विशेषताएं सम्मिलित हो, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? हाइब्रिड कंप्यूटर। ऐसे ही दोस्तों पूछा जाएगा कि वह कंप्यूटर जिसमें डिजिटल व एनालॉग दोनों कंप्यूटर की विशेषताएं सम्मिलित होती हैं उसे क्या कहा जाता है? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? हाइब्रिड कंप्यूटर। तो दोस्तों ये तो हमारा था पार्ट फर्स्ट। पार्ट फर्स्ट था हमारा जो कंप्यूटर के जो भौतिक भाग, जो कंप्यूटर के जो आपकी शब्दावलियाँ हो जाएंगी उससे संबंधित हमारा पहला हमारा पार्ट था। हालांकि अभी दो तीन पार्ट आपके और आएंगे जिसमें हम लोग आपके एग्जाम में बहुत सारे ऐसे हर हर एग्जाम में आपसे ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ से, जो मैं आपको सीरीज आपको दे रहा हूँ, तो बहुत ही अच्छे से आपको ये कवर करनी है। तो दोस्तों शेयर कर दिया कीजिए वीडियो को अगर आपको पसंद आती है, ताकि और ताकि और लोगों को भी इससे हेल्प मिल जाए। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।